तो आज की यह विडियो देखने के बाद ना पक्का आप अपको कोसने वाले हैं कि आपने कितनी सारे पैसे फेशियल में बरबाद कर दिये पालर में बरबाद कर दिये तो आज की रेमडी आप एक वार ट्राइक कर लेजें आपका जहरा पूरी तरह से चमकने माला और इसका रिजल्ट है वह लॉंग टाब में बहुत ही जादा अच्छा है अगर आप इसका यूज करते रहेंगे तो आपका स्किन कुछ ही दिन में आप देखेंगे टाइट होगा फ़र्म होगा तो आज की रेमडी बहुत दा सिंपल है तो चलिए बिना किसी दिरी की वीडियों को स आप जानते हैं हमारा ना में काजल सिंग हम अपने चानल पर स्किन केर और हैर केर से रिलेटेड वीडियों सेयर करते हैं अकर आप इस तरह के वीडियों में इंट्रेस्टे नहीं तो फिर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आज की रेमडी बनाई के लिए ह की रेमडी आपके स्किन को यह जाय करते हैं मसूर डाल पाउर तो आप एक बतन ले लीजिए उसमें अपने फेस पे जितना आपको लगाते होंगे आपको अंदाजा होगा तो यहां पे मैंने लगभग एक चमज ले लिया है मसूर का दाल का पाउडर जो कि आप देख आए अल्मोस्ट ये खतम होने माला है तो इस तरह से आपको एक चमज पावडर लेना है अगयन आपको उसमें एट करनी है थोड़ी सी कड हमें आधी चमज ची दही लेना है पूरा भरके भी नहीं लेना है क्योंकि इसमें हमें और भी चीज़े डालना है इसमें आपको जो एड करना है थोड़ा सा आपको रोज वाटर डालना है अगर आपके पास रोज वाटर नहीं है तो आप यहां पर नॉर्मल वाटर या खिरे का जूस भी डाल सकते रोज वाटर हमारे फेस के लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी होता है आप अगर कोई सा भी फेस पैक लगा ले तो उसमें आप रोज वाटर का एड जरूर करिए और अगर आप पैक नहीं लगा रहे तो सिर्फ और ऐसे ही आप अपने फेस पे रोज वाटर स्प्रे कर सकते हैं या किसी क्वाटन से भी लगा सकते हैं जो कि आपके स्किन के लिए बहुत ही जादा अच्छा होता है तो यह देखिए अब इन दोनों चीजों को आपको अच कर सकते हैं मतला जो आप नहाने जाते हैं तो इसको बना के लिए कि जाए लगा के जाए आपको फेस वास लगाने की जरुत नहीं पड़ेगी और कुछ दिन आप ऐसा करेंगे आप देखेंगे आपके चेहरे पर अमेजिंग आपको फर्क देखागा तो अभी जो हमारा चे तो फिर आप फ्यान की स्पीड जो है थोड़ी कम कर दे ताकि यह 15-20 मिंट आपके चेहरे पे तो रहे तो इसमें रोज वाटर मेरा है इसलिए इसका जो अच्छा लग रहा है कि मन कर रहा है कि वस इसको अपने फेस पे लगा ही रहने दे तो यह देखे इस तरह से लग गय जाएगी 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 जादा नहीं लेना है बिल्कुर आपको थोड़ा सा इस तरह से रोज वाटर ले लेंगे आप और इससे अपने चेहरे पे इस तरह से मसाज करनी है मसाज करने से आपके फेस का जो ब्लड सर्कुलेशन आ वह इंप्रूब हो जाता है जिस्टे क आपके स्किन ना ग्लो करती है स्किन में रिंकल्स नहीं आते हैं तो मसाज हमारे फेस के लिए बहुत जादा अच्छा होता है तो इस तरह से हलके हलके हाथों से मसाज करते हुए आप इसको रिमूफ करेंगे यह पैक है ना गर्ल्स बॉइज आप सब ही लोग लगा सकते है अगर आप एक एंटी एजिंग पैक के सर्च में है तो यह पैक उसके लिए बहुत ही ज्यादा बैस्ट होने वाला है अब हम इसे आपको हटा के दिखाते हैं जैसा कि आप सब जानते ना दही तो हमारे फेस के लिए कितना ज्यादा अच्छा होता है तो अब आप इसका रि पर कितनी ज्यादा लाइट आरे पहले वाला स्कीन देख लो आपको अंतर जो है समझ में आजाएगा आप देख सकते हो फेस सच में कितना ज्यादा साइन कर रहा है कितना ज्यादा ग्लो आ गया चेरे पर तो कोई भी फेस लेक लगा है आपको पना फेस आप नहीं छोड़ लगा सकते हैं अलेवराजेल लगा सकते हैं या फिर कोकोनट ओइल लगा सकते हैं और अगर हमारी वीडियो में आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक से और सब्सक्राइब जरूर करिएगा फ्रेंड और फैमिली के साथ भी सेयर करें मिलते हैं नक्स वीडियो में तिल